नमस्कार दसके दमदा ट्रेट्स में आपका स्वागत है वीरूर में रहेंगे के लिए आदे खंटे आपके साथ और हमारे साथ पैनल में राजेश पालवी और अमिट सेथ पिछली इसू से बने हुए हैं साथ ही निर्मल बांक से विकास सालूं के और सेंटरें ब्रोकिंग क निलेश जैन भी अपनी टॉप ट्रेट्स के साथ जुड़ेंगे इसके लाव अब बिग मार्केट वर्शिस माज माज साथ दो खास मेमान जुड़ेंगे वाइट ओग कैपिटल के सीओ आशीश सुमयया से हुगी मार्केट फंडामेंटल से बाचीत और केडिया नमिक से फ फिर हम 2280 के आसपास फिर ग्रीन में आई निफ्टी करीब करीब 32 पॉइंट उपर प्रेशर बनाया HDFC बैंक, ICICI बैंक और कोटक महिंदरा बैंक का चार्ट लेकर आई है खास हो से इंट्रडे में और कोटक महिंदरा बैंक में देखे किस तरीके से गिरावत आई और अब यहां पर काफी गिरावत है लेकिन ब्रॉडर मार्केट में थीक था खरिया ली है कुछ स्टॉक्स कास्तों से चंबल फटिलाइजर्स आज सुबह विरू की टीम में भी था आज सुबह क्विक सिंगल में भी यह स्टॉक मैंशन हुआ था चंबल फटिलाइजर्स और यहां पिक भी की थी इन सब में अच्छे मोमेंटाम आते हुए और आज तो इवन वोड़ाफोन आइडिया भी चल रहा है 1.5% उपर नीचे क्या है जूबिलेंट फूडवर्क्स है और वो जो RBI का कॉशन आया उसके चलते मुथूत और मनापुरम यहां पर भी थोड़ा सा बिल्कुल वोड़ी काफी है और आपने च्छोटी सी समरी अभी सुनी और वे काम करते हैं ट्रेट्स को पिक करना शूर करते हैं राजेश पालवी जैमित सेट जी पिसले कार्क्रम से इस कार्क्रम में विश्रक्रत करते हैं विकास सालू के और निलेश जान फिर्स परस्प अच्छा यहां पे टार्गिट यहां पे आते हुए देखने मिलेंगे लीचे मैं गया इक स्टॉप लॉस्क टॉप आज करें वहाँ करना है इंडिकेटर भी यहां पर पॉजिटीव इंडिकेशन दीखा रहा है तो ओर लिया पर से बहुत स्टॉंग है टिकनिकल देस पर दूसरा मेरा रहेगा नवीन फ्लोरों का नवीन फ्लोरों में भी अच्छा मोमेंटम क्यारी करते हो देखने मिला अगर अब देखोगे तो लॉ दोनों भी काउंटर यहां पर स्टॉंग लग और दोनों में मुझे लगता है एक पॉजिट्व आई यहां पर देखने मिल सकता आगे एक से दो दिन में तो मुझे दोनों काउंटर में लगता है कि 36, 40, 60 का टारगे नवीन फ्लोरों में और GNFC में 724 का टारगे यहां पर कि दो टेट्स भीकास जी के यहां पर स्कीन पे निरेश गुद मॉर्निंग आपके दो टेट्स मॉर्निंग विरेंग जी गुद मॉर्निंग सभी को देखे सबसे पहले खरीदने की सब्सक्राइब केमिकल स्पेस में से दीपक नाइट्रेट इस पर्डिकलर स्टॉक में काफी बहतरीन सेटप है एक अगर हम डिरेटिव डेटा भी देखे तो लगबख 4% कि यह हुआ है के लेवल से श्टॉक रखना होगा 2910 का यहां पे तो इपक नाइट्रेट इक परिकलर स्टॉक है जहां पर खरिजारी की सला है उसके अलावा दूसा श्टॉक रडार पे टार्टा कम्निकेशन यहां पर भी लगातार एक सीरीज ओफ और हम टागिट की बात करे तो 2130 का स्टॉक रखने टार्टा कम्निकेशन को भी लॉंग करेंग सरा हो अच्छा अब एक काम करते हैं चलते हैं राजेश पालवी जी के पास राजेश जी क्या पे कर रहे हैं आप विरेंची मेट्रोपोलिस पे नजर है यह स्टॉक में एक कंटिनिटी बनी हुई या अप ट्रेंड के और जिस तरीके से स्टॉक में देखे दो एक थर्ड कंजिकिटीव डे है जहां पे एक स्ट्रेंथ पॉजिटिव साइट पे बनती भी दिखी है स्टॉक में हमें लगत है कि सिंजिन पे भी फोकस किया जा सकता है यहां पे एक पिछले तीन-चार ट्रेडिंग सेशन से देखें तो हायर हाई लोग फॉर्मिशन बनते वे दिख रहे हैं स्टॉक में ओवरॉल स्ट्रेक्चर बुलिश है सिंजिन फ्यूचर पे बाय करने की सला है और यहां पे हम टार्गेट एक्सपेक करें 9.35 की तरफ स्टॉप लॉस रखेंगे करीब 900 रुपे के आस पास अब चलते हैं बागी ट्रेट्स के लिए अमिज जी के पास अमिज जी क्या पे कर रहे हैं जी विरन जी मेरी नजार ABB पे है ABB के अच्छे पैटन से भाहर आ रहा है पे इसे पाई करें 8100 का स्टॉप लॉस रहेंगे अच्छा लग रहेंगे उपर के लेवल्स पे लुपर के लेवल्स पे प्रेट्स के लिए तो यह समय कुछ ट्रेट्स मार्केट काफी वॉल्टाइल है एक स्टॉप जो थोड़ा सा अब मेटल्स इंडेक्स दिखाई ज़रा आज चाइना बंद है तो शायद थोड़ा सा लोग सोच रहें कि मेटल्स में प्रॉफिट बॉक करके कहीं और लगाया जाए यह देखिए मेटल्स इंडेक्स करीब-करीब एक पसंद नीचे और उसको लीड कर रहा है जीएस्टेवलू स्टील आएगा आपके स्क्रीन पर यह थोड़ा सा प्रॉफिट बॉकिंग यहाँ पर गावसर तो है लेकिन इसमें वॉल्यूम्स नहीं है तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ प्रॉफिट लॉफिट यहाँ पर बेटर रहेगी अब बात करते हैं हमारे साथ वाइटो कैपिटल मैनेजमेंट के सीओ आशिश सोमया जुड़े है जो 20 सार से ज्यादा का अनुभाव रखते हैं और मुचल फंड इंडस्ट्री के जाने माने चेहरे हैं उन से जानते हैं कि वो इस समय क्या कर रहे हैं वाइटो कैपिटल एक ऐसा नाम जो FII भी है और DII भी है इनका अब फंड भी है और उस फंड में खासतों से जो फ्लेक्सी काप फंड है उसमें काफी अच्छी आउट पर्फॉर्मेंस रही है वरसे बेंचमार्क का उनसे बात करते हैं अशिश जी गुड मॉनिंग कल मार्केट में सबसे ज्य क्रोड के सेलिंग देखी भी यहाँ पर क्या ये ट्रेंड बनने का रिस्क है और अगर हा तो क्या मार्केट में करेक्शन आ सकता है अलूज जी अगर आप देखे तो इंडिया का पिछले तीन साल में जो हमने देखा है 2022, 2023 और इस साल भी तो देखे क्लियरली दो तरीके का flow है एक तो जो बासकेट होता है global emerging market, global equity तो अब समझे global equity funds जो है उसमें तो ओसतल इंडिया का allocation नहीं के बराबर या बहुत कम है पर आते हैं global emerging markets पे तो पिछले तीन साल में dollar की strength, US का interest rate और चाइना, रशिया, ताइवान, जो भी चीज़े हमने देखी उसकी वयज़े से global emerging markets का जो asset class है उसमें outflow था और हमारे यहाँ पर भी जो FII outflow था उसको आप attribute कर सकते हैं global emerging markets के इस basket को क्योंकि परस कीज़े global emerging markets के basket में से अगर 100 dollar निकलेगा तो 10-15 dollar इंडिया का भी निकलेगा तो emerging market basket जो मुझे समझ में आता है वहाँ पे negative flow था और जो लोग खास करके directly इंडिय में deliberately इंडिया में पैसा डालना चाहते हैं वो तो पिछले 2-3 साथ सिर्फ लोग बढ़ता जा रहा है बरकरार अगर आप 100 dollar इंडिया में जो आता है उसको break up करें के dedicated इंडिया funds non dedicated emerging market kind of funds तो अभी भी 50% पैसा जो इंडिया में आता है वो emerging market और इस तरह के basket के द्वारा आता है और जो directly इंडिया dedicated आता है वो अभी भी कम है इसके मुकाबले तो अगर पैसा emerging market के basket में आना है तो तो ऐसा नहीं हो सकते है ना कि भई खाली चाइना में आएगा इंडिया में नहीं आएगा राइट सो ऐसा assume करना कि पैसा जो चाइना में ही जाएगा वो इंडिया में न इसको एक निवांस तरीके से देखना पड़ेगा जनरलाइजेशन पॉसिबल नहीं होगा इसमें तो अब आप कहां पर फ्रेश पैसा लगा रहे हैं ओवराल मार्केट के दो बात हो गई यहां से क्या अभी भी रिटर अच्छे मिलेंगे और आपकी प्रिफर्ट थीम्स क्या होंगी स्वानुच जी अभी अगर आप देखें तो पिछले तीन महिने से तो क्लिरली सेक्टर रोटेशन देखने को मिल रहा है और प्रिफर्ट थीम्स अगर आप देखें मार्केट हमेशा रिलेटिव वैल्यूएशन पर चलता है सो आई-टी अगर आप देखें आई-टी सिलेक्टेड कंज्यूमर कैपिटल मार्केट कंपनीज प्रिफर्ट सेक्टर बैंक्स कमफर्ट तो यहीं पर दिख रहा है और हम लोगों का वैसे भी अगर आप हिस्टॉरिकली हमारे पोटफोलियो में देखें तो क्योंकि यह हेट्रोजिनिस सेक्टर है यहाँ पर स्टॉक्स सेलेक्शन की काफी रोल होती है मैक्रो के बजाए स्टॉक्स सेलेक्शन की रोल ज्यादा होती है तो इन सब सेक्टर में हमेशा ओवर्वेट होता है अभी भी पूर्फोलियो में इंडस्ट्रिल्स वगेला ओवर्वेट हैं सो वो ऐसे रहेगा आशिश जे गुद बॉरिंग विरे इंद बोल्डाउं डेडी स्टूडियोस से अभी आपने प्राइवेट बैंक्स का जिक्र किया अगर मैं इस डिसकुशन में पूरे के पूरे रेट सिंसिटिव्स को इंक्लूड करो आपका ठीक क्या है जो ये पिछले एक महीने में घटना घटित हुई है यूएस में रेट कट जो ये एक लंबे अंतराल के बाद ये रेट कट की सैकल शुरू हुई भारत में कब तक प्रारंब हो सकती है ऐसे मेरे इस संसिटिव्स पर आपका टेक इसमर्थ विरेंदर जी अच्छली दो चीज़े हैं इसमें पहले बात यह है कि अगर आप देखें तो मार्केट में रिलेटिव वैलिएशन की एक बात है फ्लोज की एक बात है तो आप देखें पिछले तीन से चार महिने में अगर आप अपग्रेड्स भी देखें अगर आप इन्वेस्मेंट ऑपोर्चुनिटीज भी कहां बताई जा रही है वो देखें तो सिक्वेंशली एक तरीके से सेक्टर रोटेशन हमको अल्रेडी देखने को मिल रहा है दूसरा बैंकिंग के लिए मॉनेटरी पॉलिसी लिकुडिटी टाइटनेस ये सब चीजे डेफिनिटली एक तरीके से इस्यू बन रहा था लेकिन आप देखें कि यूएस का जब से मॉनेटरी पॉलिसी का रिलाक्सेशन है और यहां पर भी समझें फर्स कोटर में स्पेंडिंग स्लो थी, इलेक्शन का माहौल था अब आप देखें तो इंटर बैंक लिकुडिटी का जो चेंज है मतलब जितना यूएस में रेटकट का इंडेशा है उतना इंडिया में नहीं हो सकते क्यूंकि उनकी आर्थे के अभवस्ता तेजी से हमारी आर्थे के ओवस्ता पिछले 3 साल में मंधी से उभरके तेजी की तरफ जा रही है तो वो लोग जिस तरीचे का रेटकट इंडिकेट करें और liquidity management का रूख है, वो तो बदलता हुआ नजर आ रहा है, आप रुपिये को भी देखिए, तो मामूली से appreciation देखने को मिल रहे हैं, बहुगो. तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं न कहीं पर आने वाले तीन महीनों में, और आने वाले तीन महीनों में और आने वाले तीन महीनों में और हम लोगों को monetary policy में changes देखने को मिलेंगे, इससे interbank liquidity, credit create करने का जो possibilities हैं, वो सारी चीजों में थोड़ा positive changes देखने को मिलेगा. तो यहाँ पर इससे पहले बात हो गई, अच्छा अशिश जी जो स्कीन पर हम price message रीड कर पा रहे हैं, हाला कि earnings में कोई सुधार निया है, वो मैं बात कर रहा हूं जिसकी वो है commodities में, वो है chemical space, इसमें आप लोगों ने क्या view बनाया है, आपका नीजी राय क्या है chemical basket पे इस हमारे जो टीम हैं, हमारे जो analysts हैं, इनका सोचना इस तरीके का है कि COVID के बाद, पहले demand crunch, demand के बाद over supply, over stocking, और यह जो excess stocking वगरा जो है, पिछले 2-3 मेनों से हमको ऐसा लज़र आ रहा है कि अभी clear up हो गया है, मतलब जो supply chain में जो excesses होते हैं, वो clear up हो गया है, और आने वाले थोड़े समय में pricing firm होने की और situation improve करने का अंदेशा है, तो हमारे portfolios में बरकरार exposure है, और यहां से improvement की expectation है हमारी Okay, बिल्कुल, अच्छा, यह जो एक चीज मैं आपसे पूछने चाहरा था, PLI वाले stocks हैं, यह EMS वाले जो spaces हैं, जहां पर बहुत पैसा बना, क्या यह team अभी वे intact है, आपके fund में है, यह Dixon, Ember जैसे इस तरीके के stocks? अनुजी जरूर, actually, देखें, अगर आप multiples की बात करते हैं, तो पिछले 5 साल से, जैसे Dixon की आपने बात की, जब से list किया तब से, एक तरीके से expensive माना जाता है, और उस तरीके का return भी बना है, लेकिन अब क्या है कि यहां पर बात यह हो गई है कि potential, बार बार समझो profit book करते है है, थोड़ा exposure कम करते हैं, नए ideas धूनते हैं, लेकिन इसमें ideas मिल भी रहे हैं team को, manufacturing, outsourcing, components, यह सब चीजों में ideas मिल भी रहे हैं team को, और शायद आगे potential भी, जितना हमने अब तक देखा है, उससे potential भी कई ज्यादा है, तो depending on the relative valuation, portfolios में changes होते हैं, लेकिन अगर theme की बात करे हैं, तो यह exposure बरकरार रहेगा, नए ideas भी इसमें चलेंगे, existing ideas भी portfolios में बरकरार हैं, और आगे जाकर के अच्छा potential दिखता है इसमें. अच्छा आशिजी एक space पे comment आपके और लेंगे, क्योंकि अभी जब मैं rate sensitive की बात कर रहा था, तो मैं real state पे आ रहा हूँ, ultimately, मेरा प्रशन केंदित है real state पे, stocks में मूँ अच्छा खासा है, but real state के साथ, जो real state ancillary में चाम था, 23 में, 22 में, 21 में, वो अभी पिछले कुछ मही इनों से visible नहीं है, price damages भी हुए है, last reported earnings के बाद, real state ancillary, home improvement, ये segment in prices पे, आप लोग का view क्या है? विरंदर जी, हमारे portfolios में है exposure, अगर आप देखे, home ancillaries में selected, जो भी components है, home ancillaries, home improvements, ये सारो में exposure है portfolios में, खास करके क्योंकि, directly real estate stocks में हमारा ज्यादा exposure नहीं था, selectively एक-दो stocks में exposure है, जैसे अभी भी आप screen में दिखा रहे हैं, इसमें से 2-3 stocks में exposure है, but वो portfolio weightage में बहुत weightage ज्यादा है, और I think क्या है कि pricing को लेकर के, या valuations को लेकर के, आगे पीछे कभी profit booking, कभी reduction, but ultimately अगर आने वाले 3 साल की बात करें, तो real estate sector itself, अभी तो मेरे खाल में जैसे COVID के बाद एक cycle शुरू हुई है, अभी आप देखे तो इंडिया में lowest inventory पे real estate आ गया है, मतलब अगर आप home inventory देखें, तो one of the historic lowest पे आपको देखने को मिल रहा है, और आपको project announcements अभी देखने को मिल रहे है, तो valuations के वज़े से pluses और minuses हो सकते हैं, लेकिन अगर आप आगे का अगले 3 साल का runway की बात करें, तो काफी potential है इसमें. ओके, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आशिश जी आज हमाई साथ जुड़ने के लिए और हमसे बात करने के लिए, अब थोड़ा आगे बढ़ा जाए और थोड़ा market के technical setup की चरचा कर ली जाए, हमारे साथ केडियानोमेक्स के founder सुशिल केडिया जुड़े हैं, सुशिल आपके लोयल फैंस ने मिस किया आपको पिछले हफते, पहले तो होप करूँगा कि आपकी तवीत पूरी तरीके से ठीक हो चुकी है? यह, अनुज़। क्योंकि एक अब बढ़ी रहली हुई और कल एक डिकलाइन आया, तो अब क्या वीव बन रहा है? देखिए ये रोज रोज के rises and declines से ज़्यादा अनुच मुझे आप से सब्ता में एक बार बात करने का मौका मिलता और पिछले वीक मिला नहीं तो मैं आपको एक अनुखी चीज दिखाना चाहता हूँ शुरुआ थे आपको पिछली बार मैक्रों पर बात करके मज़ा आया था देखे कुछ होता है न हम अपनी इंद्रियों में से कुछ चार्ट को देखते हैं नियूस को सुनते हैं और एक कुछ होता है कि जो एक ट्रेडर का इंट्यूशन अदर जिसे मैं कहता हूँ न मेरी चार्ट मेसे मुझे मुझे महक आती हो एक खास यह महक जब आई थी आखरी बार 2008 में है तो पूरे संसार के मार्केट्स का सत्यानाश हो गया था और 2012 से जो इसका बाटम बना था एक तरफा वर्ल्ड के सारे एसेट मार्केट्स में तेजी है और यह 2099 बे भी हुआ था यह क्या है क्या चीज की चार्ट है यह योरो वर्शिस जैपनीज येन की चार्ट है अब इसका लॉजिक बताता हूँ इसा क्यों होता है जितनी भी क करेंसी के सामने बढ़ता है तो जैपनीज येन और जादा बढ़ जाता है और डॉलर अगर घटता है तो जैपनीज येन और जादा घट जाता है यानि जैपनीज येन डॉलर की परचाई है तो आप जब योरो और जैपी वाई की रेशियो को देखते हो डॉलर के बाहर सबसे समवेधन शील करिंसी यह पेहर की जो हाइस सेंसिटिविटी होती है इसकी प्रेडिक्टिव वैल्यू स्टैस्टिकली भी वैलीड है मैंने टेस्स रन की है जब जब ग्लोबल एसेट्स मार्केट में एक तरफा पाच साथ साल का ट्रेंड या साल-दो साल का बड़ा टॉप हो जाती है तो योरो जेपी वाई का यह जो पैटर्न जो पाउट होके जो स्लैश आया में में और एक माइनर जो रीबाउंड आ रही है इस लाइन तक भी जा नहीं पा रहा है तो इसलिए या तो मैंने जो इतने साल में सीखा मैं सब कुछ भूल जाओ भूल नहीं पा रहा हूँ तो मैं सारे लार्ज कैप्स पे इसलिए हमेशा अल्ट्रा कॉशस होके चलूगा अब मैं उन से अगर उतर के हमारे नॉर्वल स्टॉक की चार्ट रीडिंग भी बात पर आता हूँ अनुच और यह सारे पैटर्न यह जो योरो जेपी वाई वाला पैटर्न व कच्वे और खर्वोष की कामी हमेशना होती है बजा रहें कच्वे अपनी मंथर गती से चल चल के चल चल के सारे इकठा हो गए सब अपने फाइनल पड़ाव तक पहुंच गया है खर्वोष बीच में थोड़े गबंडी हो गए थे अब उन्होंने जोर से वापस ब्रेक आ दे दिया तो दुनिया भरके 60-70-80 स्टॉक्स में लास्ट दस दिन में हमारे नए बाइकॉल जाये उन पे भी अब आएंगे और अनुछ लार्ज कैप्स में बड़ी सीरियस चेतावनी के पैटर्न्स बने वे हैं और तोनों स्पेसिस को मेड़ और स्मॉल कैप्स को अलग त स्टॉक्स के बाद उसके बाद कर लेंगे चाइना में जो हुआ वो उसको कैसे देख रहे हैं आप और एक जो रिस्क बन रहा है कि अब चाइनीज मार्किट यहां से बहुत बड़ी आउट पर्फरमेंस दिखा सकती है क्या वो टाइन कर रही है आपके इस व्यू से कि परतवानों की दुकान में हुचता तो सब कुछ सारे संसार में तोड़ फोड़ मचवा देता है तो वह घटना यहां जो हो रही है शंगाई कॉम्पोसिट की में चार्ट आपके सामने पूलता हूं देखिए हमने पहले इसको डिसकस हुआ था पंदरह दिन पहले कि एक तर तो सम्वेर चाइना में ना सस्टेनेबल तेजी नहीं बनती है जो बड़ी आउट परफॉर्मस तेजी होनी थी वीच साल पहले हो गई तो चाइना ग्लोबल इन्वेस्टर्स के लिए एक विवस्ता का बजार है कि और कहीं नहीं मौका मिल रहा है हम चलो चाइना में जाके इन्वेस्ट कर देते हैं और और वो जो यह देखो अब आ जाएगी है चार्ट मेरी स्क्रीन पर पीसियार अगर इस चार्ट को दिखा पा रहे है तो जो चाइना में दो वीक में जो बवाल आ गया और हमने यहां से भी एक पर प्रेडिक्शन निकाला था मार्च में भी चाइना में उच्छा लाएगा और फाइनल सेकंड बॉट्टिम यहां निकाला था मेरा अनुमान है चार अजार तक तो यह बिना किसी एजिटेशन के 42-43 तक तो जा रहा है तो चाइना पैसा खींच रहा अंदर एक जस्टिफिकेशन है पर डेस्परेशन में भी फंड्स को कहीं पैसा डालना है चाइना ठीक अंडर वैल्लिट दिखता है पर वहां बरोसा और विश्वास थ और अगर यह चार्ट में दिखा पा रहा हूं स्क्रीन पे लॉंग टर्म की चार्ट है 2008 का यह जो पीक आया था सेप्टेंबर 2007 में संसार क्रेश हो गया के बादे 2015 के बाद भी 16-17 सीवीर अंडर परफॉर्मेंस था एक बार वापस यह पीक आ रहा है और मुझे लगता है कि 4000-42 साथ का जब तक भीक आएगा बाकी वर्ल की इक्विटी मार्केट्स में मोटा करेक्शन बन सकता है एकनोमिक फियोरिक कोई इसकी प्रॉपर जस्टिफिकेशन वाली नहीं है पर वही बोलते ने सारे महक इंडिकेटर ट्रेडर्स की जो इंस्टिंक्ट होती है चाइना पास्ट में जब जब इस तरह आउट परफर्मिस या संसार का बटा बटा है तो यह चाइना की चार्ट से वापस वही महकार ही है तो यह बाकी सारे एक्विटी मार्केट्स आउडार होगा है बुल इंद चाइना शॉप इंडिकेटर कहेंगे इसको इसको आपने यहाँ प के हैं और शॉट के हैं अगर कुछ क्लासिफाई कर पाए तो चलिए हम उन्हें नाम लेके भी बात करेंगे लॉंग आइडियास जो अभी भी बरकरार हैं या नए जिनमें बाइंग सिंगल जा रहे हैं उन्हें टाइम डियूरेशन थोड़ी सी बड़ी है कम से कम तीन महिन और जो लार्ज कैप्स के अंदर में जहां पे बिकवाली के संकेत आने लग गए हैं या जिनको हम अब बिलकुल तयार है कि जब सिगनल आएंगे शॉट सेल करेंगे वो मच मोर शॉटर टाइम होराइजॉन के है इस टाइम के डिफरेंस को समझने के बाद तो देखे पहले लार्ज कैप्स में बताओं कहीं शुटने की जगा दिख रही है जो FMCG में हमने खुंखार तेजी करी A to Z स्टॉक्स में अब हम सेल सिगनल के लिए वेट कर रहे हैं मेरे को हिंदुस्तान लीवर में शॉट सेल सिगनल का मौका आ गया तो शॉट सेल करने में कोई हेजिटे के अंदर जिस तरह से भाइंकर तेजी हो ली वहान की ग्रिपा रही को पैसे मिले अब IT को हमें बेच-बेच के कमाना है लगेंगे जित्ती बाए स्टॉप लोस लगेंगे लगेंगे मेटल्स में जो थोड़ा बहुत एक परकप अब आ रहा है और लग रहा है कि मेटल्स में सस्टेनेबल तेजी बन जाएगी तो देखे सेल जो बिलकुल लागाड रह गया था जिसने कोई भी कारणों से बाकी बजार के साथ पाटिसिपेट नहीं किया वो एक अपवाद की चलता चल सकता है NMDC में जो बढ़िया पैटर्न ब्रेक आउट आ गया और हमें NMDC यहां से भी 30% बढ़ता लगता है वो एक exception है नालको हिंडालको जो copper की sizzling rally होगे उस पे हो सकता copper की rally भी पीटर आउट हो जाए तो यह dangerous है और उसके पीछे में Tata Steel ले लूँ या जिंदल Steel ले लूँ ऐसी कहीं भी charts नहीं है JSW Steel Tata Steel यह सब कुटने पिटने के लिए तयार बैठें सिगनल नहीं है जब आएंगे तब हम बेचेंगे तो metals में अलग-अलग divisions है ऑटो के stocks में के Tata Motors ने धर धुलाई अच्छा मोटा correction कर लिया और अब अगर वो अप्ट्रेंड में है त इसका मतलब यह नहीं में Tata Motors को बेचेंगा मैं selectively Tata Motors पे लॉंड होगा तो metal हो गया auto हो गया banks bank nifty के अंदर HDFC bank बड़ गया और new high आ जाएगा चार्ट का pattern आप देखोगे ना बहुत ही गंदा type का pattern है और यह बजार के चद में सावधान रहने की जरू है यह देखो HDFC bank में सिर्फ double top बना है यह यह देखो double top बना है PCR प्लीज इस चार्ट को दिखाए बहुत important है और यह एक बार शिष्टा चार के लिए हमने ट्रेडिंग का पंदरा सो तक का व्यून आप दिया मैं बोलता हूं इन्वेस्टर्स को बारा सु रुपे का भावाने तक इसको लेने की म बैंक, SBI तो अल्रेडी डाउन ट्रेंड में, माइनर बंपा पाया, तो बैंक निफ्टी में जितने भी लार्ज बैंक से इंक्लिंडिंग कोटक हम बार बार बेच के लेंगे, एक बात यह कहनी जरूरी है अनुछ, जैसे व्यक्ति के भी विहवार में आपको बहुत सारे व और बेच-बेच के इनकों हमें कमाना है, बैंकों के अंदर में अगर कोई तेजी का सा छदम उसको क्रियेट करने के लिए स्मॉल फाइनेंस बैंक या आपके PNB, BOB, ये बीच-बीच में जोर से उचल जाएगा, बंधन बैंक ज़्यादा नहीं गटेगा, और बड़े वा करती है, तो लार्ज कैप स्पेस डीप करेक्शन की तैयारी में है, और यहां कुछ भी नई लिवाली करके पिडिलाइट ले लो, वो कुरूड का दाम घट रहा है, घटते घटते कुरूड अचानक 84 हो जाएगा, जितनी डेंजरस बनी विये, सिर्फ एक U.S. इलेक्शन की है, तो एक साथ डॉलर मार्केट में जो बावाल मचेगा, गुल्ड 15% नीचे आजाएगा, तो सारे लार्ज कैप्स बिल्कुल बचके चलने लाएगा, बीच में ट्रेडिंग ऑपरचुनिटिस तीन से चे महिने की कहलो तेजी में, यह शिप बिल्डिंग के स्टॉक्स है, माजगाव है, यह आपके गार्डिं रीच है, यह कोचिन शिप याड है, इनमें हमारे सब के बाई सिगनल जाएगा, चेमिकल्स के स्टॉक्स में लगाता है, बहुत सारे छोटे वाले MNC स्टॉक्स के अंदर में सब में बाई सिगनल जाएगा, तो सिलेक्टिव पॉकेट बता दें कि मनी कंट्रूल पर दिये गए विचार, एक्सपर्ट्स के अपनी नीजी विचार होते हैं, वेबसाइड या मैनेजमेंट इसके लिए उतरदाई नहीं है, यूजर्स को मनी कंट्रूल की सलहा है कि कोई भी इनिवेशन इनला लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलहा लें